लड्डू गोपाल के कपड़े डेली धोने चाहिए। अगर लड्डू गोपाल के कपड़े डेली धोने चाहिए तो कैसे धोने चाहिए? लड्डू गोपाल के कपड़ों को धोने के लिए आपको किसी भी प्रकार के कोई डिटर्जेंट पाउडर या साबुन की आवश्यकता नहीं है। आप गर्म पानी में थोड़ा सा गंगा जल डाल सकते हैं, आप थोड़ा सा नींबू का रस डाल सकते हैं, आप गुलाब जल डाल सकते हैं, आप कपूर डाल सकते हैं और उसी के बाद आप उस पानी में डुबो कर कुछ देर लड्डू गोपाल के कपड़े रख दीजिए और उसके बाद थोड़ी सी देर बाद पाँच दस मिनट बाद उसको निचोड़ के सादे पानी में निकाल के लड्डू गोपाल के कपड़े धूप में डाल दीजिए। लड्डू कपड़े गोपाल के कपड़े नित्य धोने चाहिए, अपने कपड़े भी आपको नित्य धोने चाहिए, लड्डू गोपाल के कपड़े भी आपको नित्य धोने चाहिए। अगर लड्डू गोपाल के कपड़े फट जाएं तो आपको उनको क्या करना है, सिलाई करके आप दोबारा से रीयूज कर सकते हो। अगर आपके मन में ये भाव है कि मैं दोबारा से रीयूज कपड़े नहीं कर सकती हूँ तो मैं क्या करूँ, तो आप ज़मीन में गड्ढा करके लड्डू गोपाल के कपड़े वहाँ पे दबा सकते हैं, गाड़ सकते हैं, वो धीरे धीरे खाद बन जाएगा, वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अब बहुत सारे लोग बहुत महंगे महंगे कपड़े पहनाते हैं लड्डू गोपाल को, तो उनको क्या करना चाहिए? तो अगर आप बहुत महंगे महंगे लड्डू गोपाल के कपड़े पहनाते हो और तो आप वो कपड़े किसी दूसरे लड्डू गोपाल को दे सकते हो। मेरे घर पे दो लड्डू गोपाल, एक मम्मी के यहाँ पे है, एक मेरे यहाँ पे है, दोनों का साइज सेम है, दोनों चार चार नंबर के हैं। तो हम दोनों एक दूसरे को लड्डू गोपाल के, हमारे लड्डू गोपाल एक दूसरे लड्डू गोपाल के कपड़े पहनते रहते हैं, आपस में बदल बदल के पहनते रहते हैं। जब भी वो मेरी मम्मी के घर पे जाते हैं, नानी के नानी हाउस जाते हैं जब भी ये, तो बदल बदल के पहनते रहते हैं, कोई परेशानी नहीं होती है। ऐसा होता है कि किसी किसी के पास बहुत महंगे कपड़े लड्डू गोपाल के खरीदने के पैसे नहीं होते हैं, लेकिन उनके मन में सेवा भाव होती है, तो आप उनको कपड़े डोनेट कर सकते हैं। राधे राधे, जय श्री कृष्णा, Hari Bol.